एपिसोड नंबर 18 की स्टार्टिंग होती है और वो लड़की यान से कह रही होती है, कल वो तुम ही थी ना जिसने बेशर्मी से सीनियर लू को सेड्यूस करने की कोशिश की। और फिर यान सोचती है, सीनियर लू अच्छा जिसने कल मुझे बचाया था। फिर वो लड़की कहती है, मैं तुमसे आखिरी बार कह रही हूँ, तुम सीनियर लू से दूर ही रहना और अगर तुम उसके सामने आई तो ये तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। इस पर यान रुककर उसे जवाब देती है, मुझे माफ करना पर मैं नहीं जानती कि सीनियर लू कौन है, लेकिन मुझे तुम्हें देखकर नहीं लगता कि सीनियर लू को तुम में कोई इंटरेस्ट है। ये सुनकर वो लड़की को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो यान की कॉलर पकड़ते हुए उससे कहती है, क्या कहा तुमने? और यान उसे कहती है, जाने दो मुझे। और तभी वहाँ लू आ जाता है और कहता है, रुक जाओ। फिर वो लड़की पीछे मुड़ती है और कहती है, सीनियर लू। फिर लू उस लड़की से कहता है, चैन तुम्हारी क्लास शुरू होने का समय हो गया है और टीचर तुम दोनों को इस तरह लड़ते हुए देखेंगी तो वो क्या कहेंगी। फिर चैन यान से कहती है, मैं तुम्हें बाद में देख लूंगी। फिर वो वहाँ से चली जाती है और यान कहती है, धन्यवाद सीनियर लू। फिर लू ब्लश करते हुए कहता है, अरे कोई बात नहीं। फिर वो वहाँ से जाते हुए कहता है, चलो बाद में मिलते हैं। फिर सीन शिफ्ट होता है और लू सभी स्टूडेंट से कह रहा होता है, मैं आप सभी को एक बात बताना चाहता हूँ कि कल रात सात बजे जियांग गार्डन में सभी नए स्टूडेंट के लिए एक welcome party रखी गई है, तो सभी लोग वहाँ जरूर आए। और वहीं कुछ स्टूडेंट कह रहे होते हैं, अरे ये तो बहुत ही बढ़िया है। फिर चैन कहती है, सीनियर लू क्या मैं आपको मेरे साथ डांस करने के लिए इनवाइट कर सकती हूँ? अब लू उससे कहता है, नहीं मुझे माफ करना। और वहीं यान मन में कह रही होती है, डांस मैं भी इसे देखना चाहूंगी, पर क्या मो मुझे इस पार्टी में जाने की परमिशन देगा भी या नहीं। फिर सीन शिफ्ट होता है और यान जा रही होती है, तभी उसे पीछे से लू आवाज देता है, यान रुको। फिर यान पीछे मुड़कर कहती है, सीनियर लू क्या आपको कुछ चाहिए मुझसे? फिर लू उसे कहता है, यान क्या कल पार्टी में मैं तुम्हारे साथ चल सकता हूँ? ये सुन यान मो के बारे में सोचती है और फिर वो लू से कहती है, मुझे माफ करना पर मैं शायद पार्टी में नहीं आऊंगी। फिर लू उसे कहता है, अच्छा ये बात है, और अगर यान तुम्हारा जाने का प्लान बने तो मुझे जरूर बताना। तब यान कहती है, मुझे यकीन है कि ऐसी कोई ना कोई लड़की होंगी जो आपके साथ जाना चाहती होंगी। फिर यान वहाँ से जाते हुए कहती है, गुड बाय। और लू उसे कहने की कोशिश करता है पर वो उसे कह नहीं पाता। और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर 18 यहाँ एंड होता है। पसंद आए तो लाइक एंड subscribe जरूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।